नमस्कार किसान भाइयों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर सुनील सिंह। आज हम चर्चा करने वाले हैं वो है कि किस तरह से जो GENETICS है, अगर हम अच्छा GENETICS यूज़ करते हैं फ्यूचर की आने वाली प्रोजेनी को कैसे वो उनका CONCEPTION RATE, PREGNANCY RATE ये बढ़ा देता है, जिससे क्या होता है कि किसान का काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। आज इसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे। क्या हर एक बुल की जो डॉटर आएगी क्या ऐसा ही हर किसी में मिलेगा क्या? तो ये ऐसा नहीं है। सिर्फ ऐसा ही हम उन्हीं का पता लगा सकते हैं जो जीनोमिक टेस्टेड BULLS हैं, सो जिनका हमें पहले से ही ट्रेड्स के बारे में पता है। अगर उन्हीं के लिए हर एक BULLS के लिए हम नहीं बता सकते कि उनकी आने वाली बच्चियां की CONCEPTION RATE बढ़ेगी कम होगी। daughter pregnancy rate क्या होता है? daughter pregnancy rate होता है कि जब भी हमारी गाय बच्चा देने के बाद पहले 21 दिन पहले हीट साइकिल में आती है तो उसमें कितने चांसेस हैं वो उसमें प्रेग्नेंट होने के। तो इसमें डॉट DPR अगर एक है तो मतलब एक परसेंट ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं कि वो उस पीरियड में ज़्यादा प्रेग्नेंट होने के। बट एक जो अगर हम बात करें वन परसेंट पी टी अगर ज़्यादा होता है उससे क्या होता है कि चार दिन जो आपकी गाय वो पहले ही प्रेग्नेंट हो जाएगी एज कंपेयर टू नॉर्मल जो है। हेरिटेबिलिटी इसकी काफ़ी कम है, zero point zero four percent. मतलब हम कह रहे हैं कि daughter pregnancy rate one percent बढ़ेगा, बट कितनी परसेंट उसकी हेरिटेबिलिटी है जो एक्चुअली में ट्रांसफर होगा आने वाली जनरेशन में, और एक है तो मतलब पूरा का पूरा ट्रांसफर हो जाएगा, तो जिसमें है zero point zero four percent, तो काफ़ी कम है। जो भी ये CONCEPTION RATE, प्रेगनेंसी रेट्स, इनकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम होती है, हेरिटेबिलिटी कम है। DPR का फार्मूला है ट्वेंटी वन डेज डिवाइड करेंगे उसको, डेज ओपन कितने थे आपके उसमें ये है, और वॉलंटरी वेटिंग पीरियड कितना था प्लस इलेवन, ये फार्मूला है। तो हमारा एवरेज DPR जो है एचएफ का है वो थर्टी वन पॉइंट टू है और जर्सी का है थर्टी फोर पॉइंट फोर, ये सीडीसीबी के अनुसार। तो सो एवरेज ओपन डेज कितने हो सकते हैं एचएफ में जो इस फार्मूले के अनुसार, वो हुए seventy one point six seven HF में और जर्सी में हुए सेवेंटी वन पॉइंट सिक्स वन। तो मतलब अमेरिका में सीडीसीबी के अनुसार कि हर एक जो एचएफ गाय है वो इकहत्तर दिन के अंदर एवरेज प्रेग्नेंट हो जाती है बच्चा देने के बाद, और जर्सी जो है इकहत्तर पॉइंट इकसठ दिन पे प्रेग्नेंट हो जाती है बच्चा देने के बाद। heifer conception rate, तो heifer conception rate होता है कि जो अभी नॉन प्रेग्नेंट हीफर है वो जब भी हीट साइकिल में आती है तो कितने परसेंट चांसेस एक्स्ट्रा है उसको वो कंसीव हो जाएगी, वो एवरेज डाटा के अनुसार। तो अगर मैं बता दूं कि ब्रीड बेस कितना है heifer conception rate का जो सीडीसीबी के अनुसार है वो है पचपन पॉइंट तीन। तो आप समझ सकते हैं कि पचपन पॉइंट तीन परसेंट हो गया और जर्सी का हो गया फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। तो आप समझ सकते हैं कि heifer conception rate जो अमेरिका में है वो फिफ्टी फाइव पॉइंट थ्री है और जर्सी में फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव है।
cow conception rate, तो cow conception rate है कि जब भी गाय पहली हीट साइकिल में आएगी उसके कितने परसेंट चांसेस हैं कि वो कंसीव हो जाएगी as compare to breed base. तो ब्रीड बेस क्या है, एवरेज सीसी है cow conception rate HF का 38.7 और जर्सी का है 39.2। तो मतलब ये जो भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, daughter pregnancy rate, cow conception rate, heifer conception rate, ये बुल की जब daughters आएंगी उसमें ये दिखता रहेगा आपको। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे स्पाइक बुल है, तो स्पाइक बुल का जो आप देख पा रहे हैं कि इसका daughter pregnancy rate जो है 1.7 है प्लस में। तो मतलब अगर इसका, अगर हम ओपन डेज कितने हो गए, ये 6.8 डेज जो है वो एवरेज, एवरेज था 7.1 डेज, 71 डेज, तो उससे ये कम लेगा 6.8 डेज, क्योंकि आपने, मैंने बताया था कि एक जो है वो 4 दिन को कम करता है, तो 1.7 जो है 6.8 डेज को इसने कम किया ओपन डेज को, ये मतलब 70 दिन से पहले ही कंसीव हो जाएगी, आप समझ सकते हैं 6.8 डेज पहले ही। Cow conception rate है इसका 3.1, मतलब इसका काफ़ी अच्छा conception rate है एवरेज से। एवरेज जो conception rate है सी एच एफ का 38.7 है, तो इसका हम प्लस करेंगे तो 41.8 हो गया cow conception rate. जब ये स्पाई की daughters माँ बनेंगी तो उस समय conception rate क्या मिलेगा। तो heifer conception rate क्या मिलेगा इसका, इसका है 0.1 पर वन, तो मतलब ये हो गया 0.1%। तो एवरेज heifer conception rate है 55.3, तो इसको माइनस 0.1 करेंगे तो 55.2% हो गया। तो आप समझ सकते हैं ये अगर इस बुल की डॉटर जब मिल्किंग पे आएंगी, वो जो माँ बनेंगी या हीफर होंगी, तो उनमें क्या conception rate मिलेगा। अब पॉइंट करते हैं नेगेटिव वाले वाले, जैसे ब्रूट है, तो ब्रूट का जो है daughter pregnancy rate है माइनस थ्री पॉइंट फोर है। तो एवरेज जो आपने देखा कि एच एफ का है 71 डेज एवरेज, तो माइनस थ्री पॉइंट फोर हो गया, तो मतलब इसमें 12.4 दिन ये एक्स्ट्रा एवरेज के रहेगा, तो मतलब एवरेज ब्रूट की डॉटर 84 दिन में क्या होगी, कंसीव होगी। तो उस हिसाब से ये देखा गया है। CCR जो है माइनस थ्री पॉइंट एट है, तो मतलब इसका conception rate एवरेज से कम है, तो एवरेज का है 38.7%, तो इसका माइनस थ्री पॉइंट एट करेंगे तो 34.9% हुआ। तो heifer conception rate की बात करें तो इसमें है माइनस जीरो पॉइंट नाइन, तो मतलब पचपन पॉइंट तीन माइनस जीरो पॉइंट नाइन करेंगे तो 54.4% इसका heifer conception rate है। तो मतलब ब्रूट की जब बच्चियां और जब वो गायें उनका conception rate क्या मिलेगा, उनकी daughters को pregnancy rate क्या मिलेगा, ये दर्शाता है माइनस। जैसे रोमियो है, तो रोमियो का भी जो daughter pregnancy rate है वो है 1.7, मीन्स कि इसका 6.8 डेज जो है ये कम लगाएगी एवरेज से। एवरेज था 71, तो 71 से पहले ही, डे से पहले ही ये कंसीव हो जाएगी। तो उसी और cow conception rate है 2, तो मतलब एवरेज जो है 39.4 है जर्सी का, तो इसमें और 2 ऐड करेंगे तो 41.4% हो गया। Heifer conception rate की बात करें तो 2.8 है, तो 49.5% है एवरेज जर्सी का, तो ये 52.3 परसेंट हो गया। तो इस तरह से जो आने वाली जो daughters हैं वो अच्छा conception rate दिखाएंगी या एवरेज से कम दिखाएंगी, वो पहले ही डाटा जो है हर एक सीडीसीबी के अनुसार वो हर एक बुल का जीनोमिक डाटा में लिखा ही होता। तो इसलिए आपकी गाय ज़्यादा conception rate दिखा रही है या कम है तो उसी हिसाब से अपने लिए बेस्ट बुल चूज करें। धन्यवाद किसान भाइयों, वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए। कोई भी क्वेश्चन आता है वो मन में वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।